बिहार के खगडिया चोतम थाना छेत्र के बक्या के बीच एक खेत से गुजर रहे इंडियन आयल की पाइपलाइन में मंगलवार को रिसाव शुरू हो गया इसके कारण सैंक्रो लीटर कच्चा तेल खेत में बहने लगा वहीं सुबह सुबह जब ग्रामिडों की डजर तेल पर पड़ी तो वहां लूट मार मच गई सभी लोग डिबे में तेल भरने लगे विडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से गामवालों में कच्चा तेल लूटने की होड मच रही है हालकि इसी के बीच कुछ स्थानिये लोगों ने पुलिस को खबर दे दी मौके पर पहुंची पुलिस इसके बाद इंडियन आयल कंपनी के चोकीदार ने कंपनी का दिकारी को सूचना दी चोकीदार के मताबक शक है कि चोरों ने पाइपलाइन में छेद किया केत में टेंकर के टायर के निशान भी है